कि जर्निस सुमितिगरी यूटू इंचलने पर आप सभीका स्वागत है और आप हमारे साथ इस व्लोग में देख रहे हो तिरिंगा यात्रा जो बिक्का नेर में बगत सिंग गुरुप के द्वारा निकाली गई और बगत सिंग पारक में बगत सिंग जैनती पर मूर्ती की स् आप भी इस वीडियो के ने तक बने रही है और उन पर लों को आप देखते रही है अगर आप इस चैनल पर नहीं हो चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें दोस्तों के साथ सेरा हुशे करें चैनल शेकर जी आजाग मैं क्या हूंगा हमाई बंक पर लाएं और हुने इसनाग भी अजिए पामानिक अधिकी प्रिवादी उसलाग फ्रोप के निजिए और वांधा की करके और हमारे चोटी सी रिक्वेस्ट करें आप अत्मता की बंदे पात्र भाई जितने भी संगठन के जो युवा कि बिकानेर में बगत सिंग ग्रूप द्वारा ये जो त्रिंगा यात्रा है ये पुस्ट करना स्टेडियों से शुरू हो करके और जैनरान व्यास कलोनी में स्टित बगत सिंग पारग पर जा करके संपन होगी और इसमें अजाद संदसेखर अजाद के पोत्र अमित कि इस रेली बिकानेर के में पजाद से उकर के गुजर रही है तो आप भी हमारे साथ इस वीडियो के अन तक बने रही है और उन फलों के साक्सी बने आज़िया जल्दी करा ले मंगा ले इंगाडी में रोक लो दो रुके के नहीं रेली में रुकती तोड़ी है अब ही फोल गए खारू के दे है था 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 खाने के लिक्किर ना यह ने दीग गए ती हुआ है वारबजास टी पकी बारबजास थी हया था है क्यामी कि राज्यों 2 मिंटे गया जाँ अजर बहां को सुन से शीवास ने अबर है अब लाह मस्की एकर झाल लेड़ं जन्हीं हुए भी जिए है कि याद भी टास रहा हुए धिनाओंता रहा हुए है झाल लेड़ं नहीं हिने अचित नहीं उने हम जहें लादा लेड़ंगा सोब्से हमें ए टे हमे क्वेत शी प्र लाद लेड़ंगे कर दो कर दो कर दो कि आज हमारे बीच हम एक ऐसे शक्षियत को मुख्यम अठिकी के रुप में अवंत्रित कर चुके हैं जो कि चंद्र शेकर जी आजाद के पोत्र पहुंच चुके हैं सबसे पहले मैं ग्रुप आजात्रिवाडी का आज इस प्राहण में हार्दिक अभिनंदन और स्वागत करता हूं हमारे बीच कोछे देर में हमारे इसी कारिखं के विशेश मेहमान के रुप में मैं चाहूंगा हमारे खुप के अधिक्ष मोदे और कोशाधिक्ष मोदे से चाहूंगा कि उन्हें एस्पॉर्ट करते भी मंच पर लाएं और उन्हें इस्तान गरन कराएं हमारे बीच स्रीमती साथ्यां साक्षि बने की बहुत भागत सिंग मुर्टी के अनावरुण दारेवे मुख्य तितियों के दौरा किया दारा है देखे आज का दिन हमारे लिए बहुत इंगारो का विश्य है गारो का दिन है और हमारे लिए यह चीर विश्मन दिनकी है कि इस भवियम सांदार मूर्थी जो कि हमने चंडिगर से बनवाई है और इसका लोकारफन आप होने जारा है हमारे बीच इस गुरूप के सलाकार मंत्री राय विशाल्थी भी है उनसे भी मेरा अनुरोद रहेगा कि वे भी आगे चलें उनका इस मूर्थी के लोकारफन कारिक ही इस भी आगा आगा सी बन्कारफन आग बिच आगे पार आगए ताग भार हमाता कि रमतार मुशा याआ कमाद हाै वान वादी शांतार भव्य पृतिमा का नोकारपन आप और अमसर्थ के भीच हमारे यहां लगनों से पदारे विशेश मेहमान के रूप में चंद्र शेवल जी आजाद के पोत्रव श्री अमित जी आजाद तिवाडी साफ श्री उस्मेंदर्शिक जी र्याटोर आई जी बी श्रीमते नेहां जी तिवारी तोला राम जी शियाख और इसी के साथ साथ धूप के नेत्यान जी पारी राय विशाल जी अध्यक्ष मोदेन सभी का आज के इस धव्य कारिकर में हार्दिक अभिनानन और पनाई श्वागत आप और हम सभी पर्तेक्ष और पर्तेक्ष बाट पता की यहां जी और फ्रीमते के नेहां जी पर्तेक्ष नोजे श्वागत पड़िक अध्यक्ष रेर विश्वाब पिर प्रतेक्ष रस धाधिक अधुननन और श्वागत करते हैं साथियों इसी क्रम में मेरा अगला निवेदन रहेगा हमारी ग्रूप के कोशा द्यक्ष भाई शंदीप से मेरा अनलोद रहेगा कि आजी कमर पदारी है उनको भी पुस्प गोच बेट कर आर्दिक अभी नंदन और स्वागत करें इसी क्रम में मेरा अगला निवेदन रहेगा भाई मेंदर स्वागत करें निवा देता हूँ और मैं चाहूँगा कि आप आएं और आप आकर के इस आज के भाविय कारिक्रम को संबोदित करें श्री पुस्पेंदर शिंग जी राठोर साथ भागत सिंग्जी को कौन नी जानता पूरे दुनिया में और मंच पे जो है शहीद परिवार के ही एक मेंबर्स फैमिली मेंबर्स आए वे हैं इस परिवार को धन्यवार देना चाहूंगा कि वह यहां आए ती दूर से और इस परगाम में शामिल हुए साथ में मंच पे जिते भी में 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 मुझे बड़ा गर्व है कि वह इस परगाम में भी शामिल हुए 1965 अब तक सत्रा सो जवान बॉर्डर के लिए शहीद हो चुके हमारे सत्रा सो तो यह शहीद भगत सिंगी की जो जो इनोंने जो इनिशिटेम लिया उसके बाद में आज भी देश के लिए लोग शहीद हो रहे हैं बॉर्डर पर और जब भी ऐसी आपदा या कोई भी इशू आते हैं चाहे वो पलीस हो जा कोई भी सरकारी मुला जीम हो जो देश के लिए काम करते हुए डूटी के दोरान खतम होता तो मैं उसको शहीद ही मालता हूँ यह बहुत बड़ी बात है क्योंकि आप अपनी लाइफ को सेक्रिफाइज करते हो वो भी बॉर्डर पर बीस आप जो है वोर्ल की सबस्ब बड़ी बॉर्डर गार्डिंग फोर्स है और अभी मैं और आपको इस मौके पर बताना चाहूँगा इस ग्रूप को कि अभी बॉर पर जितनी भी हमारी बॉर्डर आउट पोस्ट है हमने बहुत बॉर्डर आउट पोस्ट है हमने बहुत बॉर्डर आउट पोस्ट है हमारे बीस आप के जवान ऑफिसर जो शहीद हुएं बॉर्डर पर गोलिया खाई है पाकिसान से लगाई लड़ते हुए उनके नाम पर ह में काफी बाडर आउट पोस्टें रखी है और अभी जो है मुझे पता चला है उपर से भारत सरकार ने भी बोला कि आप नाम प्रपोस्ट करें तो आज एक ऐसा दिन है कि मैं ये बताना चाहूँगा कि शहीद भगट सिंगके नाम करें पहे बहां कि हमारी जीती भी सितना प्रपोस्ट Quindi के लिए-प्रफोस्ट करूँगा कि ऊचिस्स भागट पोस्त अब G्रूप ऑफ By इणवाईट करूगा कि वह बहाँ है और उस प्रपोस्ट अप अपको मेरी जो है पोस्टिंग हो चुकी है क्योंकि मेरा पॉमोशन आया आपने बताया और मेरे पास दस बारा दिन है जिता भी है मैं इस लोरान ये पूरी कारवाई करके ही यहां से जाऊंगा तो एक बार फिर बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों ने यहां मुझे बु लिया दी उन सबको हमको याद करना चाहिए और हमने हमारे कैंपस के अंदर एक बहुत ही बड़ा सुन्दर गॉल्फ कोर्स बनाया है वो गॉल्फ कोर्स भी है मैं आपको बदा दूँ उसके अंदर एक खोल एक पर्टिकुलर गेम जो खेलते हैं वो शहीद बगत सिंजी के उनके भी फोटो लगे हुए में ज़ए करके और हमारे चोटी सी रिक्वेस्ट पर यहां पहुंचे और आपने आज के इस भविय कारिकम को और चार चांद लगाया कि आपने बगत सिंग जी की मूर्थी का अनावरन करके हमारे बेकाने रवाशों में एक नहीं उर्जा का स अगत करें हम सभी एक बार वो नारा लगाएंगे जो नारा किसी भी दल का नहीं किसी भी पार्टी का नहीं और किसी गट्टी विशेश का नारा नहीं और वो नारा आप सभी लोग को पता है मेरे साथ बोलिए भारत मता की बंदे बंदे अब उस शब्द को दोहराएंगे जो फासी चड़ गए थे उस सब्द को कहते कहते जिस नारे को जिनकी प्रतिमा का हम लोगों हम सभी लोगों ने मेरा तो उसमें हाथ लगा हम सब ने इसका अनावरण किया है मिल करके मैं शहीद गुरूप भगत सिंग का बहुत बहुत पहले तो उनको शुब कामना देता हूँ नवल भाई को नवल गिरी महंदर भाई जितने भी संगठन के जो युवा करांटी कारी युवा है बड़ी बात यह करांटी कारी युवा संदीब भाई इस गुरूप के संगठन में है और हमारे इस पवित्र मंच पर मरे बीए सिर्फ के आदर्णी पुषपेंदर जी को मैं नमन करता हूँ संपूर्ण आजाद परिवार के और से श्री शालनी जी को नमन करता हूँ आदर्णी उशा जी को नमन करता हूँ जो देश के लिए अपना सर्वस से लगा करके इस देश के लिए काम कर रहे हैं सबसे पहले मैं दो शब्द उन शहीदों के लिए पहले बोलूँगा उसके बात आगे की बात करूँगा देखना है जोर कितना बाजवे कातिल में है ना हिले है ना वलवले है ना अर्मानों की धीड़ है बस वतन पर मिट जाने की तमना दिले बिसमिल में है और आज मक्तल में यह कातिल कह रहा है बार बार क्या तमना यह शहादत भी किसी के दिल में है ए शहीदों मुलकों मिल्लत मैं तेरे उपर निसार और अब तेरी हिम्मत का चर्चा गैर की महिल में है सरफरोशन की तमना अब हमारे दिल में है मैं इन युवाओं का वो जोस जिस प्रकार से भी यात्रा लेकर हम सब आ रहे थे मैंने अभी कहा कि उम्र माने रखती है हम कितनी भी उम्र के हो जाएं हम भगत सिंग जी का जैकारा लगाते रहेंगे हम चंदर शेखर आजाज जी का जैकारा लगाते रहेंगे लेकिन हमें ये याद रखना चाहिए कि भगत सिंग जब शहीद हुए तो कितने साल के थे तेईस साल के चंदर शेखर आजाज जब शहीद हुए तो कितने साल के थे चाओबिस साल के बात उम्र की होती है उम्र भर देश के लगन नाम ले और किस उम्र में अपनी जवानी हमारे लिए सबसे प्री होती है मैं आप कोई बताना चाहता हूँ आदमी अपना एक पें भी किसी को देता है तो उसका खुखल वापस लेना नहीं भूलता है लेकिन मेरे इन करांतिकारियों ने इन भगत सिंग अश्वाक उल्ला खान ठाकूर रोसन सिंग लाजेन लाड़ी और राम प्रसाद विस्मिल चंदर शेखराजाज जी ने अपनी जवानी इस देश को दी उस जवानी दुबारा हमें कभी नहीं मिलती इसलिए हम इन सब इन भगत सिंग अश्वाक उल्ला खान और चंद शेखराजाज जी के रिणी है एक बात आप जान लीजेगा यहाँ पर हम सब जितने भी देशवासी है हम सब किसी का भी लिया हुआ कर्ज उतार सकते हैं लेकिन हमारे शहीदों का जो कर्ज हमको मिला है आज हम इस धर्ती मापर आजादी से बैठे हैं वो इस जीवन में तो कम से कम नहीं उतार सकते हैं थे हमारे देश के सही आज जो कुछ हमें मिला है जो कुछ हम जी रहे हैं वो इन शहीदों की देन है इन्हों ने अपने घरबार बात किये इन्हों ने अपने माबाप को त्यागा आप जानते हैं चंदर शेखार आजाज जी के पास उनके एक मित्र सदा सिरौ मलका पूरकर जी गए उन्हों ने कहा की आजाज तुम्हें पता है मद्ध प्रदेश में तुम्हारी मा जगरानी देवी तुम्हारा इंतजार कर रही है पंडी सीता रामतिवारी तुम्हारे पिता जी तुम्हारी राह देख रहे है क्या तुम मिलने नहीं जाओगे आपको पता है आजाज जी का जवाब क्या था उनका जवाब था उन्होंने अपनी जेब से पिश्टल निकाली वो पिश्टल लगते थे कॉल्ट की पिश्टल जवाज भी प्रियाग राज के उत्तर प्रदेश में एक प्रियाग राज है जहाँ पर अंतिम बार चंदरशेखा राजाज जी लड़कर शहीद होए थे वहाँ पर जाकर वो पिश्टल आप देख सकते हैं वो पिश्टल उन्होंने निकाली और निकाल करके सदासिरा मलकापुर करके सामने दो बार उसमें से दो गोली निकल के गरी और उन्होंने का ये दो गोली अगर मेरे माता पिता ज़्यादा फरेशान है तो ये दो गोली उनके लिए है जाओ और जो इसका कर्सों को कर लो क्योंकि मेरे लिए मेरे माबाब से बड़ा अगर कुछ है तो वो एक देश है ये धर्तिबा है ये मात्र भूमी है तो ऐसे शहीदों का स्चानित हमें काप्त हुआ है मैं आपको पताना चाहता हूँ कि हमारे देश को सिर्फ चंदर शेखार आजाग भगस सिंग जी और अश्वाक उल्ला खान कुछ एक नाम तो हम जानते है लिए देश को आजाग कराने में आज आप लिख लीजएगा डाइ तो और ने अनजाने उन सब की वजासे आजम आजाद है और आजार्थी की हवामे सांस ले रहना एक बार बोलnt है भारत मता की बंड़ बंड़ इंकलाप बंड़ उन के इंकलाप इंकलाप इमधा हैं यहां पर मूजूद है जो मेरी मात-ाय बेहने बैठी हैं उनको एकी चाहते हैं कि हमारे बगल में भगत सिंग पैदा हूँ, हमारे घर के बगल में चंदशे का राजाद पैदा हूँ, लेकिन हमारे घर के अंदर नहीं पैदा होने चाहिए, मैं उन मावेहनों से पूछना चाहता हूँ, कि क्या जब उन पर कोई हमला होगा, तो क्या उनका बेट खड़े होने चाहिए बहुत ही प्रसंदता का विश्य है मैं आप सब के बीच में आ जाया हूं यह हमारी क्रांती दरा है यह राजिस्थान मैं दोई शब्द कहना चाहता हूं कि हटी हमीर जगे हटी हमीर जगे जिसने जुकना कभी न जाना जगे पद्विनी का जोहर चागे के सरिया बाना और देश भुक्ति का जीवी जंडा आजादी का दिवाना वैप्रताप का सिंग जगे जगे हल्दी गाटी गाराना और तक्षिन वाला जगे शिवा जी कून शाह जी का ताजा मरने की हट्ठाना करते विकट मराठो के राजा चात्रसान बुंदेला जागे पंजाबी करपान जगे और दो दिन जिया शेर के माफिक वैश शहीद अश्वाक उल्ला खान जगे पन्वाहे का जगे मुर्चा पानीपत मैदान जगे और जगे भगत सिंग की भासी राजगुरों के प्राण जगे आज भगत सिंग जी के जनम दिवस पर मैं आजाद पर कफ्तृत होंगे अगली बार, बोलिए भारत मता की बंदे, बंदे, एक बात याद रखेगा कि तिरंगा कभी हवा से नहीं लहराता है, वो लहराता है, हमारे भारती सेना बार्डर पर जो लोग दिन रात तकते हैं, उनके रख्त से उनकी मेनद से, बोलिए भारत मता की, आप सभी को बंदन करता हूँ अभिनंदन करता हूँ माभारती की सेवा में आप सब लोग लगे रहें यही काम ना करता हूँ भारत माता की ज़ए अज़ इस मौके पर हमारे इची कानि में नहीं वह अन्य जगे अपनी सरकारी सेवाई दे रहे हैं क्योंकि सरकारी नियम होते हैं और नियम कानुन काईदे को अंतिसार हमका आना जाना लगा रहता है तो मैं आज इस मौके पर उस वेक्ति को ज़रूर याद करना चाहूंगा जिनके अथक प्रयास से मात्र हमें दो से तीन दिनों के अंदर उन्होंने बिना किसी ऐसी कोई हमारे को मसकत कर रहे हमें इस जगे के लिए अपनी और के ऑन दा टेबल हम यह कह सकते हैं उन्होंने हमें पर्मिशन दिलाई वो थे हमारे बिका निर के पूल संभाग यह आयूद सुनियर्ज के पांसर जिनका मैं बहुत बहुत धुनेवाद यापित करना चाहता हूँ और आज मैं जब उनका मन से नाम ले रहा हूँ तो निशित रूप से मेरे रॉंग पे खड़े हो रहे हैं कि उन्ही के हम यह कह सकते हैं उन्ही की बदोलर आज हमें यह भीका निर के अंदर बगल सिंग पार्क जो उपलग दुआ है होता है निशित रूप से होता कोई भी प्रशाशनी का धिकारी आता निशित रूप से हमें करवाता हमारी मांग थी तो हम मांग अपनी करते और हम अपनी मांग के आगे उन्ही को जुखाते और हमें निशित रूप से आज नहीं कल नहीं परसों नहीं तीन साल नहीं तीन साल और बढ़ जाते लेकिन नियुज के पॉइंसर ने हमारा थोड़ा सा प्रियास जब देखा कि इस तरह से युवा ग्रांतिकारी एक अस्नी मुर्थी के साफना करना चाते हैं ठीक हैं सरकारी तामजाम होते हैं सरकारी एक नियम होते हैं और उस नियम के अनुसार वे यहां से जैपूर गए जैपूर के बाद वे अभी बाड मेर में साहिद अपनी सेवाएं दे रहे हैं बास्वार में सेवाएं दे रहे हैं लेकिन आज भी हमारा उनका बराबर कॉंटेक्ट बना है आज मैंने जब उन से बात की तो वे बढ़े गदगद होएं कि आज एक भव्य कारिकम का आयोजन बीकाने में हो रहा है लेकिन मेरी उपस्तिती नहीं है तो मैं चाहूंगा कि एक वार आप सरी नियर्ज के पांसर के लिए जोड़ना तालियम हो जाएं जनों है एक दो बात अगस सिंग को निशन रूट से एक एक ऐसा मुकांग पर लाकर खड़ा किया प्टेना धी कि वास्तो में आप आप बगद सिंग पार्क बनेगा और आज लेखे़े यह बगद सिंग पार्क भी बन रहा है और बगर सिंग पार के अंदर एक बगर सिंग जी की मूर्टी का भी अनावरन ऐसे करकमलों से हुआ है जो कि बड़े ही अपने आपने संजेवे इंसान हैं और आज वो हमें इसके लिए आसिरा दे रहे हैं मैं गुल्प और बगर सिंग के तमान उन करांते कारी साथियों का तह दिल से इस्तक्बाल करता हूँ धन्मवा देता हूँ कि अन्यूने सर्फरोसी की तमना अब हमारे दिल में है देखना है जोर कितना बाजवे कातिल में है इन्हीं दुआओं और सुबकावनाओं के साथ आप सभी को दिन्यवाज़ आपने वीडियो को अंतक देखा और अगर आप इस चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करे और एसे ही इस चैनल और इस ब्लोग को देखते रहें और प्यार देते रहें अगर आपको कोई बी विचार और वाहने आपके मन में हो तो इसको कमेंट खौक्स में हवीशे बतलाएं और हमें सुजावोदे था इस ब्लोग के ने मैं भी अपनी जानकारिर इस प्लेंट सब तुझ दिए गपोल Corn कि भाडकी यर्वातर जैनल गिलोस्टे पाटरम जानल कि थास्वं बारातोपी आघ्रप। जाओं दुझ अराक आखिए, आ तुझ अराण एठा श si bols कि पारे वास्मातागी है कि पारे मातंगी ओभात्रम बारे मात्रम कुछ दो, आपराम!